अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। एक ब्रेकिंग न्यूज़ आ रही है pakistan से। imran khan जो pakistan के एक्स प्राइम मिनिस्टर हैं, उनके ऊपर जानलेवा हमला किया गया। हालांकि वो अभी सुरक्षित हैं, उनके पैर में गोली लगी। पूरा मामला क्या है आइए मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअली pti जो पार्टी है pakistan का, जो imran khan की पार्टी है, वो लोग एक लंबी रैली निकाल रहे हैं। कई दिनों से ये रैली चल रहा है। इंटरनेशनल मीडिया भी इस न्यूज़ को कवर कर रही है। ये रैली का नाम है लॉन्ग मार्च, जिसमें वो लोग एक लंबा सफ़र तय कर रहे हैं पैदल चल के उनके टीम के साथ में। जिस तरह से हमारे देश इंडिया में भी एक रैली चल रहा है ना, कांग्रेस पार्टी शायद निकाली हुई है भारत जोड़ो यात्रा, जो मौजूदा सरकार के ख़िलाफ़ में है। तो कुछ न्यूज़ सोर्सेज से ये पता चला है कि उनका पार्टी जो है रैली को ले जाते हुए पंजाब के एक डिस्ट्रिक्ट है वज़ीराबाद नाम है, जो ईस्टर्न प्रोविंस में है pakistan का, पंजाब का, वहाँ तक पहुँची थी और वहाँ पे ये इंसिडेंट हुआ। एक बंदा आता है और शूट करना स्टार्ट करता है। imran khan को पैर पे गोली लगती है। उनके अलावा उनके पार्टी के और भी कई लोगों को गोली लगती है। उसके बाद आनन फानन में सबको हॉस्पिटल एडमिट कराया जाता है। बाकी सारे लोग सुरक्षित हैं। ये जो इंसिडेंट हुआ इस पे pakistan के जो मौजूदा प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने भी दुख जताया और उन्होंने ये भी कहा कि इस तरह की चीज़ें हम pakistan में बर्दाश्त नहीं कर सकते, दोषियों के ऊपर कार्रवाई की जाएगी। जिस बंदे ने जान से मारने की कोशिश की imran khan को, उसको पुलिस अरेस्ट कर लिया है। अभी बाकी आगे का पूछताछ वो लोग कर रहे हैं। वहीं पे कुछ मीडिया रिपोर्ट से ये पता चला है कि जिस बंदे ने गोली चलाई, एक्चुअली वो बंदा जो है imran khan से खफा है। उनका ये मानना है कि imran khan लोगों को गुमराह कर रहे हैं, मौजूदा जो सरकार है उनके ख़िलाफ़ वो लोगों को मिसलीड कर रहे हैं, जिसके वजह से गुस्से में उसने गोली चलाई। कुछ मीडिया रिपोर्ट्स ये भी कह रहे हैं कि imran khan को जान से मारने की कोशिश की गई, लेकिन वो बंदा नाकाम रहा। सीसीटीवी फुटेज का कुछ वीडियो जो है न्यूज़ चैनल्स पे दिखाए जा रहे हैं, आप ये देख सकते हो। तो ये थी अभी की ब्रेकिंग न्यूज़ जो मैंने आप लोगों के साथ में शेयर किया। आप अपना क्या राय देना चाहेंगे कमेंट करके दे सकते हो। मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching.